गुड मॉर्निंग बच्चा पार्टी, एवीएल क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है, जहां पर हम NCERT Class 7 की मैथमेटिक्स की एक्सरसाइज 1.2 पर हैं। ठीक है, एक्सरसाइज 1.2 का हमने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कर लिया है। आइए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है। सेकंड क्वेश्चन कह रहा है write a pair of negative integers whose difference given 8, यानी कि हमें निगेटिव इंटीजर्स का ऐसा पेयर लिखना है जो हमें डिफरेंस 8 दे। Write a negative integer and positive integer whose sum is minus seven, यानी कि उनका सम अगर माइनस फाइव आ रहा है तो हमें वो सेट ऑफ इंटीजर्स लिखना है। Write a negative integer and a positive integer whose difference is minus three. ठीक है, अगर आपने पहला क्वेश्चन देखा होगा तो I hope इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। फिर भी हम देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या है कंडीशंस वाइज। फर्स्ट में क्या पूछा है उसने, सेकंड में क्या पूछा है, थर्ड में क्या पूछा है। पहला देखते हैं, pair of negative integers whose difference 8, तो क्या लेंगे, माइनस थ्री और माइनस इलेवन। देखिए मैं करके दिखा देता हूँ इसको। यहाँ पर हमने लिखा एक इंटीजर है माइनस थ्री, क्या पूछा है उनका डिफरेंस, डिफरेंस के लिए माइनस का साइन लगाते हैं। दूसरा नंबर है हमारा माइनस इलेवन, दूसरा नंबर हमने लिखा माइनस इलेवन इक्वल्स टू क्या आएगा, माइनस थ्री ऐसे ही रहेगा। अब जब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, प्लस का इलेवन हो जाएगा। ठीक है, अब जब इलेवन में से थ्री सब्सट्रैक्ट करेंगे तो we get eight. ठीक है, तो फर्स्ट कंडीशन में आपका पेयर हो गया minus three comma minus eleven. ठीक है, क्लियर। चलिए सेकंड देखते हैं, pair of negative integer and one positive integer whose sum is minus five, यानी कि एक निगेटिव इंटीजर लेना है, एक पॉजिटिव इंटीजर लेना है और उनका सम माइनस फाइव होना चाहिए। हमने लिया है example minus seven comma two. ठीक है, चलिए बताते हैं क्या है। अब देखो एक माइनस सेवन है और दोनों का सम निकालना है हमें, तो प्लस का साइन लगाएंगे और दूसरा इंटीजर है हमारे पास टू। तो जब हमारे सेवन में से टू सब्सट्रैक्ट होंगे और सेवन माइनस के बड़े हैं तो we get minus five, क्योंकि सेवन में से टू गए we get five और सेवन माइनस का बड़ा है तो इसलिए हमको माइनस फाइव यहाँ पर मिलेगा। ठीक है, क्लियर। जैसा मैंने पहले क्वेश्चन में आपको बताया था बेटा कि जो पेयर मैं बता रहा हूँ ऐसा नहीं कि आप उन्हीं को रटे, ठीक है, आप अपने कॉन्सेप्ट के बेस पे पेयर को चेंज भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसे अगर मैं यहाँ पर माइनस नाइन ले लूँ तो यहाँ पर हमें फोर लेना होगा। ठीक है, यहाँ पर अगर मैंने फाइव ले लिया तो दूसरे में आपको जीरो लेना पड़ेगा, जिससे कि हमारा जो कंडीशन है सम माइनस फाइव ही आना चाहिए, बस हमें ये ध्यान में रखना है। ठीक है, and last one third, pair of one negative integer and one positive integer whose difference is three, दोनों का डिफरेंस थ्री आपको मिलना चाहिए। तो हमने लिया है यहाँ पर माइनस टू कॉमा वन। अब देख लेते हैं, माइनस टू डिफरेंस के लिए माइनस का साइन लगाएंगे, यहाँ पर आपका प्लस वन आएगा इक्वल्स टू, तो माइनस टू तो ऐसे ही रहेगा। अब जब ये ब्रैकेट ओपन करेंगे तो यहाँ पर हमें माइनस वन मिलेगा और माइनस टू और minus one we get minus three. ठीक है, यही उसने पूछा है कि डिफरेंस कितना आना चाहिए, माइनस थ्री आना चाहिए। एक एग्जाम्पल और ले सकते हैं हम जिसमें डिफरेंस माइनस थ्री है।
माइनस सिक्स, क्या निकालना है हमें, डिफरेंस, ठीक है, नहीं डिफरेंस के लिए आपको एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव लेना है ना, ठीक है, हाँ, तो अब मैं दोबारा बता देता हूँ आपको, ये हो जाएगा आपका माइनस वन और एक डिफरेंस का साइन, दूसरा हो जाएगा टू, तो we get minus one minus two equals to the minus three. तो यानी कि एक पेयर क्या हो गया आपके पास, माइनस वन और टू, ठीक है, तो ये पेयर हो जाएगा। तो ऐसे आप कॉन्सेप्चुअली फाइंड आउट कर सकते हैं कि जो हमें उसने पूछा है वो हम किस पेयर से इंटीजर के बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, I hope students आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए, thank you.